Hello Friends, मेरे YouTube चैनल में आप सवी लोग का स्वागत है Friends, आज किस वीडियो में हम जानेंगे हॉलोवेस के बारे में हॉलोवेस एक तरह का सर्विस इक्विप्मेंट्स होता है जो होटल इंड़स्टी में, यूज में लाए जाता है Guys, मैंने मेरे last वीडियो में जितने भी तरह के जो service equipment हैं उसके बारे में one by one videos बनाए हुए हैं जैसे कि furniture and pictures, linens, china wears, glass wears, cutleries या flat wears इन शारे subject पे अलग से videos बना करके upload किया हुआ है जो लोग नए हैं मेरे चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को subscribe कर लीजे और मेरे लास्ट वीडियो को जा करके देख लीजे क्योंकि ये सारे videos जो हैं काफी knowledgeable वीडियो हैं बहुत ही interesting वीडियो हैं मजईदार वीडियो थै ठीक है तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे क्योंकि मेरे इस चैनल में इस तरह का hotel industry से related काफी सारा knowledgeable वीडियो आते रहता है तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे और जो लोग मेरे फिछले वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप लोग सबसे पहले मेरे पिछले वीडियो को भी जा करके देख लीजेगा उन शारे वीडियो का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्सर में डाल दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में जानते हैं कि होलो वेर्स क्या होता है ठीक है होलो वेर्स एक तरह का सर्विस एक्विप्मेंट्स होता है जो होटल इंडिस्टी में यूज में लाए जाता है साथ शाथ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ स्पेशल सर्विस एक्विप्मेंट्स के बारे में जो होटल इंडिस्ट आनते हैं, soup Turin एक तरा का soup container है, एक बड़े size का soup container है, जिसमें जिसका huge soup रखने के लिए किया जाता है, या बुफे में, बुफे counter में soup display करने के लिए इसका use में लाया जाता है, next है trace, Dutch tray ओ तरह का होता है, round tray and rectangle tray, round एंगी और खोटे साइच के रेक्टेंगुल ट्रे होते हैं तो यह सारे ह Bluetooth में भी केम से यूज में लाए जाते है नेंगेस्ट है जिसमें खाना sa करने के लिए जिसका यूज में लाए जाता है नेक्स्ट है वाटर जग वाटर जग जिसमें रेश्टेंट के अंदर या पाफी सोग के अंदर पानी सर्विस करने के लिए जिस जग का जो यूज किया जाता है उसे बोलते हैं वाटर जग नेक्स्ट है SauceBot SourceBot जिससे की सोस सर्विस के लिए जिसका यूज में लाय जाता है जैसे कि आप लोग सारी ये Picture में देख रहे है आप लोग Picture में भी देखते जाएं और साथ भी साथ-साथ आप उसको समझने का lleomagas करिए जिससे कि किसी भी तरह का जो information है वो छोट ना पाए आप लोग वीडियो को जरूर ध्यान से देखिएगा जिससे कि आप सभी लोगों को अच्छी तरह से समझ में आए ठीक है तो next है टीपोर्ट प्रेंज टीपोर्ट के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बतलाया हूँ ठीक है तो वो जो चाईना स्सके अंतरगर्ण tea ports के बारे मैंने बतलाया था वो जो tea ports होते हैं वो होता है ceramic tea ports ठीक है तो यह जो ports है यह यह तो fiber को होता है या फिर stainless steel के जो ports होते हैं इसी लिए इन tea ports को मैंने hollow wear के अंदर include किया हुआ है next है coffee port coffee port इसका coffee service करने के लिए जो port का यूज किया जाता है उसे बोलते हैं coffee port next है milk creamer friends मैंने milk creamer के बारे में भी चाइना वेर्ष के अंदर के बारे में बतला हुआ था लेकिन इस वीडियो में milk creamers के बारे में इस वीडियो में भी बतला रहा हूँ क्योंकि यह जो milk creamer है वो steel का milk creamer होता है ठीक है और चाइना वार्ष के अंदर जो मैंने milk creamers के बारे में बतलाया था वो होते हैं ceramic milk creamers ठीक है तो milk creamer का यूज जो है वो होता है milk service करने के लिए यूज में लाया जाता है next है sugar port सुगर port भी ceramic के भी होते हैं जैसे कि मैंने टाइना वेर्ष में भी बतलाया था और यह जो आज सुगर पोर्ष के बारे में बतला रहा हूं यह जो है वो होते हैं stainless steel care तो इस तरह से यह सारे जो एक्विपमेंट्स हैं यह सारे एक्विपमेंट्स जो है वो होलो वेर्ष के अंतरगर आते हैं अब हम इस वीडियो में जानेंगे कुछ special service equipment के बारे में जो hotel industry में यूज में लाए जाते हैं तो सबसे पहला है sugar tom का जो यूज है sugar निकालने के लिए किया जाता है sugar ball से sugar निकालने के लिए जिस tom का यूज किया जाता है उसे बोलते हैं sugar tom next है ice tom ice tom का यूज ice निकालने के लिए ice bucket से ice निकालने के लिए जिस tom का यूज किया जाता है वो होता है ice tom next है स्पारेगस टॉम स्पारेगस पकड़ने के लिए या सर्विस करने के लिए जिस टॉम का यूज किया जाता है उसे बोलते हैं स्पारेगस टॉम नेक्स है आईस्क्रीम स्कूपर आईस्क्रीम स्कूपर आईस्क्रीम निकालने के लिए जिस scooper का यूज किया जाता है उसे बोलते हैं ice cream scooper next है soup lidl जिस lidl का यूज soup service करने के लिए किया जाता है उसे बोलते हैं soup lidl fondue fork fondue fork एक तरह का special long handled fork होता है two time fork है जिसका handle जो होता है वो तुड़ा लंबा होता है तो ठीक है इस fondue fork का यूज fondue service करने के लिए या fondue खाने के लिए यूज में लाया जाता है next है finger ball finger ball friends खाना खाने के बाद जो हाथ धोने के लिए जो finger ball दिया जाता है थोड़ा हलका warm water lemon के साथ और rose petal के साथ जिसे finger ball कहा जाता है next है nut crackers nut crackers जैसे कि walnut हो गया almond हो गया यह सारे जो nuts हैं उसे तोड़ने के लिए break करने के लिए जो machine का यूज किया जाता है जो cracker का यूज किया जाता है जिसे बोलते हैं गातो slider नेक्स है बर्ड वास बर्ड वास एक तरह का table top है जो table के center में रखा जाता है food flower display करने के लिए इस port को बोला जाता है बर्ड वास नेक्स है fruit stand है एक ऐसा stand जिसमें fruit रख करके display किया जाता है जिसे fruit stand कहा जाता है tea stainer जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं ठीक है tea stain करने के लिए चाय च्छाने के लिए जिससे जिसका यूज किया जाता है उसे बोलते है टी stainer next है candle stand candle stand candle रखने के लिए जिस stand का यूज किया जाता है मोमबत्ती रखने के लिए जिस stand का यूज किया जाता है उसे बोलते है candle stand next है jam and marmalet pot jam और marmalet रखने के लिए जिस port का यूज किया जाता है production के अंदर breakfast के time में इस port को जैम and marmalet pot कहा जाता है next है toothpick holder toothpick holder toothpick रखने के लिए जिस holder का यूज किया जाता है जिसमें toothpick रख करके table में display किया जाता है जिसे बोलते है toothpick होल्डर नेक्स है स्ट्रो पाइप होल्डर इसमें स्ट्रो पाइप रहा करके टेवल पे जो प्लेस किया जाता है उसे बोलते हैं स्ट्रो होल्डर नेक्स है नाइपकिन स्टैंड जिस स्टैंड में नाइपकिन को फोल्ड करके टेवल में डिस्प्ले किया जाता है या टेवल में place किया जाता है उस stand को बोलते हैं napkin stand next है burners burners यानि की fuel container छोटी-छोटी fuel containers होते हैं सैफन dishes के नीचे वो food को गरम रखने के लिए ये fuel के साथ ये container रखा जाता है जिससे की food continuously buffet में गरम रह सके next है bread basket जिस basket में bread को डिस्पले की अजाता है उसे बोलते है bread basket next है next है us tray टिगरेट पीने के टाइम में जिस आश्टे का यूच की जाता है रात फिकने के लिए इसका यूच की आए जाता है इससे बोलते हैं एस ट्रे नेक्स है Cake Stand जिस Stand में Cake को रख करके Table में जो डिस्पले किया जाता है गेस के पास जो रखा जाता है उसे बोलते हैं Cake Stand Next है Wooden Salad Bowl लकड़ी का सलाथ का जो बाउल होता है उसे बोलते हैं Wooden Salad Bowls ये बाउल का यूज शलाथ सर्विस के लिए जो बार में यूज में लाया जाता है तो आप वो जा करके देख लीजेगा आज किस वीडियो में बार में यूज होने वाले कुछ श्पेशल तरह के जो एक्विप्मेंट्स हैं जो उन वीडियो में शामिल नहीं किये गए उनके बारे में हम जानेंगे तो वो है सबसे पहले है आईस बकेट आईस बकेट का यूज आईस सर्विस करने के लिए किया जाता है जिस बकेट में रख करके आईस जो है गेश्ट को दिया जाता है ठीक है नेक्स्ट है बार में भी ट्रे का यूज किया जाता है जैसे कि राउंट ट्रे यानि कि सैलवर ठीक है बार में यूज किया जाता है नेक्स्ट है रेक्टेंगूलर ट्रे ठीक है यह भी जो food service करने के लिए बार में यूज में लाया जाता है next है champagne bucket यानि कि wine chiller यह एक तरह का bucket होता है जिसमें wine रखकर के फिर उसमें ice रखकर के इस guest को service किया जाता है जिसे बोला जाता है champagne bucket next है lemon squeezer lemon squeezer यानि कि lemon से निम्बू से जो juice निकालने का जो एक squeezer होता है next है Boston shaker एक तरह का shaker होता है जब भी कोई cocktail या mocktail बनाए जाता है तो इस shaker का use किया जाता है जिसमें ice और यतनी भी तरह की sugar syrup lemon juice और जो भी drinks हैं उसे भीला करके उसको shake करके हिला करके उसको एक cocktail या moktail बनाए जाता है इसी shaker को Boston shaker कहा जाता है नेट्ट है वाइन ओपनर, वाइन ओपनर का यूज वाइन खोलने के लिए, वाइन का जो कोर्क होता है, उसे खोलने के लिए किया जाता है, तो इस तरह से फ्रेंड्स हम लोगों ने आज किस वीडियो में, हॉलो वेर्श के बारे में, कुछ special service equipment के बारे में, और शाथी साथ बार में यूज होने वाले कुछ special service equipment के बारे में जाना, आसा करता हूँ, ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए, साथी साथ मेरे ये चैनल, hospitality knowledge को subscribe करिए, क्योंकि मेरे इस चैनल में, hotel industry स related इस तरह का knowledgeable वीडियो आता रहता है